अभी जो मैं बात करने वाला हूँ आपसे, फंक्शंस के बारे में हम बात करेंगे। फंक्शंस क्या होता है। लास्ट लेक्चर जो हमने देखा था उसमें हमने पॉइंटर्स को समझा था। पॉइंटर्स की ज़रूरत हमें इसलिए है ताकि हम Call by Reference को समझ पाएँ। मैंने आप लोगों को एक चैप्टर पढ़ाया था जब फंक्शंस, उसमें मैंने आपको दो टाइप्स बताए थे फंक्शंस के। एक है प्री डिफाइंड फंक्शन और दूसरा है यूजर डिफाइंड फंक्शन। और प्री डिफाइंड फंक्शन कौन कौन से हो सकते हैं? Printf, scanf, get ch, all are the pre defined functions that are defined earlier, जब भी बनाई गई होगी सी लैंग्वेज तब। एंड यूजर डिफाइंड फंक्शन आप बनाते हो। इसके भी दो टाइप्स है, एक है Call by Value and दूसरा है Call by Reference. है जगह, इधर आ जाओ आगे अगर जगह नहीं है तो, ठीक है। Call by Reference, तो ये जो दो चीजें हैं इसे हमें समझना है। अब मैं सबसे पहले बताता हूं कि एक फंक्शन बनाना है तो उसका नाम आप फन वन भी रख सकते हो, कुछ भी। आपने मेन फंक्शन भी बना लिया, ये देखो बना लिया। कंपाइलर दोनों में से किसको चलाएगा? मेन को। उसको सिखाया गया है जाओ मेन के अंदर की लाइन चलाओ, चलाएगा। अगर आपने मेन के अंदर बोला फन वन को चलाओ तो जाएगा वो इसको चलाने और इसके अंदर की लाइन चला के वापस लौटेगा भी। ये भी उसका काम है कि वो वापस आएगा भी, ये भी आपको समझना है। अभी मैं यहां से क्या करता हूं, इसको हटा रहा हूं और मैंने यहाँ लिख दिया फन वन नाम के फंक्शन को कॉल किया जाए। इसके अंदर लिख देता हूं प्रिंटफ और यहाँ लिख देता हूं हेलो। तो जैसे ही फन वन कॉल होगा तुरंत और यहाँ पे हेलो प्रिंट हो जाएगा आउटपुट स्क्रीन पे, और उसके बाद प्रोग्राम फिर एंड होगा। और यहाँ अगर आपने लिखा होता प्रिंटफ बाय, तो पहले बताओ मुझे, पहले बाय प्रिंट हो जाता या हेलो? हाँ, हेलो प्रिंट होता, हाँ, उसके बाद बाय। मतलब कैसे चलता? सबसे पहले कंपाइलर मेन में आता, फन वन को पढ़ के ऊपर जाता, हेलो प्रिंट होता, वापिस अपनी जगह पे आता और फिर बाय प्रिंट होता, हेलो के बाद बाय। तो जैसे कॉल करोगे वैसे फंक्शन चलेगा। एक बात और है, अभी मैं यहाँ पे ये नहीं लिख रहा, कुछ और लिखने जा रहा हूं। ये देखो, यहाँ पे मैंने फन वन को कॉल किया और कॉल करते समय आर्ग्यूमेंट्स में पास कर रहा हूं फाइव कॉमा सिक्स। मैंने दो आर्ग्यूमेंट्स पास किए हैं। इन आर्ग्यूमेंट्स को क्या बोला जाता है? मैंने एक शब्द बताया था, पैरामीटर बोलते हैं, लेकिन ये फॉर्मल है या एक्चुअल है?
बताया था मैंने आप लोगों से, फॉर्मल आर्ग्यूमेंट्स इन्हें कहा जाता है या फिर एक्चुअल, ये मैं आप लोगों से जानना चाहता हूँ। आप लोगों को पता भी होगा शायद, पता भी होगा ना, क्या लगता है आप लोगों को? एक्चुअल आप लोगों को लगता है, तुम्हें क्या लगता है? हाँ, एक्चुअल, तो एक्चुअल ही सही है। और यहाँ जब रिसीव होगा, आ, फाइव आ जाना चाहिए ए में और बी में आ जाना चाहिए सिक्स। इसको क्या बोलेंगे? फॉर्मल पैरामीटर, फॉर्मल आर्ग्यूमेंट्स, कुछ भी बोल सकते हो। और इस पूरे को क्या बोलते हैं? फंक्शन डेफिनेशन, ये याद रखना है। और इसको फंक्शन कॉलिंग, बस ये समझना है। ये समझ गए गए आप तो फिर इसमें बचा ही क्या है। अब इसके बाद आप चाहो तो ए और बी की एडिशन कर सकते हो। प्रिंटफ परसेंट डी, इस परसेंट डी की जगह क्या दिखना चाहिए? A plus B. Direct C में रखा भी नहीं आपने, डायरेक्ट। तो इस जगह पे क्या प्रिंट होगा जानते हो? इलेवन प्रिंट होगा। ए के अंदर फाइव है, बी के अंदर सिक्स है, उसका रिजल्ट तो इलेवन ही आएगा, इसीलिए दिखेगा इलेवन। हो गया। आप ऐसे भी करा सकते हो। अभी मुझे पूछा था किसी ने सवाल, क्या एरिया ऑफ सर्कल का प्रोग्राम भी फंक्शन के अंदर हो सकता है? हाँ, कुछ भी हो सकता है, कोई भी लाइन, कुछ भी, जो चीज आप यहाँ मेन में लिख रहे हो उठा के फंक्शन में लिख दो, बात खत्म। फिर आपने जितने प्रोग्राम्स पढ़े होंगे, आगे तो मुझे if else पढ़ाना है, बड़ा इंपॉर्टेंट पार्ट होता है प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस में, if else, for loop और वाइल लूप, ये तीन चीजें जिसको आ गई उसको कोडिंग पूरी आ गई, कुछ बचेगा नहीं। फिर मेन वही तीन है, if else, for loop और वाइल लूप, यही नहीं आता बच्चों को। तो ये मैं बहुत आसान भाषा में समझाऊंगा अपने आगे के लेक्चर्स में, मुझे अगले लेक्चर में वही पढ़ाना है। अब क्या करते हैं, लेकिन मैंने आप लोगों को बोला तीन दिन हमारा पाइथन का क्लास होगा, तीन दिन हमारा सी लैंग्वेज का क्लास होगा, आप लोग ध्यान रखो। और हम सुबह रखेंगे चाहिए तो पाइथन का क्लास साढ़े आठ बजे, और वो पूरा हो जाएगा। उसके बाद फिर अगले तीन दिन सी प्रोग्रामिंग रहेगा, जिसका जो टाइमिंग अभी चल रहा है नौ सवा नौ वाला वही रखेंगे। तो पहले तीन दिन हम पाइथन सीखेंगे, अगले तीन दिन सी प्रोग्रामिंग सीखेंगे, वो भी अ, सवा नौ बजे, और पाइथन साढ़े आठ बजे, लेकिन ऐप के ऊपर, मंडे से ऐप के ऊपर करेंगे। हो चुका है चालू, शायद आप लोग ऐड भी हो गए हो, जो लोग हैं आप लोग हुए हो अभी, आपने ऐप चेक किया क्या, इंस्टॉल किया?
अभी नहीं किया, इंस्टॉल कर लो तो उस पर आ रहा है माई कोर्सेस में आपका कोर्स दिखाई दे रहा है आपको, चेक कर लो, दिख रहा है तो ऐड हो चुके होंगे शायद। जो नहीं हुए हैं वो सर को एक बार मैसेज करना, जो नंबर है लास्ट में सेवन थ्री है, जिस नंबर पे आप लोगों ने पहले मैसेज किया उन्होंने ऐड किया उसी नंबर पे। लेकिन अभी मैं एक बार पूछ लेता हूँ कि हो गए हैं कि ऐड सब लोग, तो अगर कुछ बचे होंगे तो वो भी हो जाएंगे, फिर सारे फिर एप्लीकेशन पे ही होगा और वहाँ पे आपको सारे रिकॉर्डेड लेक्चर्स वहीं मिलेंगे जो लॉक होंगे, जो आप ही देख पाओगे खाली। और जो आईफोन यूजर्स हैं उनको आज या कल में वेबसाइट मिल जाएगी, वो भी बच जाएंगे ना, नहीं तो उनको कहाँ पढ़ाएंगे फिर। हाँ, तो ऐसे टाइम पे मैं माइक्रोसॉफ्ट टीम्स को भी चला सकता हूँ, तो टीम्स पे मैं उन बच्चों को ले सकता हूँ कि वो लोग वहाँ से लिंक भेज दूंगा, वो लोग ज्वाइन कर सकते हैं, बाकी के ऐप से कर सकते हैं। तो ऐसा भी किया जा सकता है, लेकिन फिर दो कैमरे की जरूरत पड़ती है, एक ऐप के लिए और एक माइक्रोसॉफ्ट टीम्स के लिए। दो एप्लीकेशन अलग-अलग है, तो एक को फिर लैपटॉप का कैमरा देना पड़ता है तो बहुत अच्छा दिखता नहीं, तो ऐसे हो जाता है। इसकी वजह से मैं सोच रहा हूँ कि टीम्स की जरूरत ही ना पड़े, एक पे ही हो जाए। जिनका सी का भी कोर्स है वो भी कर पाएंगे। ये देखो यहां तक हो गया आप लोगों का, ये समझ गए होगे। अब इसके बाद देखो फन वन फाइव सिक्स हो गया। अगर मैंने लिखा होता इंट ए कॉमा बी इधर, और ए में रखा होता फाइव और बी में रखा होता सिक्स, तो आप ए कॉमा बी पास करते तो भी चलता। तो इस ए से इस ए में क्या जाता जानते हो? फाइव। इस बी से इस बी में क्या जाता पता है? सिक्स, वही जाता। अब आप बोलोगे ये मेमोरी और ये मेमोरी सेम है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, किस करली ब्रैकेट में बनी है वो देखो, ये बनी है इस करली ब्रैकेट में कोई प्रॉब्लम नहीं है, ये बनी है इसके अंदर, मतलब इस फंक्शन के अंदर है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। अलग अलग है दोनों, दोनों का एक दूसरे से कोई रिलेशन नहीं है। मतलब ऐसा समझो ये दो घर है, ये दोनों घर अलग अलग हैं, ये घर अलग है, ये घर अलग है। अब इस घर के अंदर ए और बी बन जाए, ये नाम रखा जाए मेमोरी का, कोई प्रॉब्लम नहीं है। इस घर में ए बी रखा जाए, कोई प्रॉब्लम नहीं। ऐसा समझो कि ये घर की खिड़की है जहां पे ए और बी बाहर बैठे हुए हैं, और जब आपने फन वन कॉल किया, मतलब कोई तो आया इसको चलाने के लिए यहाँ पे, तो खिड़की पे उसने फाइव दे दिया ए को और सिक्स दे दिया बी को, क्योंकि ए के अंदर फाइव ही रखा था और बी के अंदर सिक्स ही रखा था, तो इनको फाइव और सिक्स ही मिला है। फिर ये अंदर गए, इन्होंने एडिशन करा के प्रिंट करा दिया, तो ये एज अ फंक्शन काम कर रहा है। तो याद रखना, इंटरनली एक मेमोरी बनी ए, एक मेमोरी बनी बी, इसमें आपने पहली बार रखा फाइव एंड सिक्स, बाद में फिर से बनी ए, फिर से बनी बी और आपने रखा फाइव सिक्स। अगर आपने लिख दिया होता आगे की लाइंस में, मान लेते हैं।
ए में रख दो टू, बी में रख दो थ्री और प्रिंट करा दो किसको, ए प्लस बी को। अगर आपने ऐसा कर दिया होता, आपके हिसाब से फाइव और सिक्स गया होगा ए और बी में, आपने बाद में क्या किया, टू थ्री रख दिया, मतलब फाइव सिक्स को डिलीट कर दिया, क्या रख दिया, टू थ्री, तो फिर तो फाइव प्रिंट होगा रिजल्ट, टू प्लस थ्री। तो आप डेटा बदल भी सकते हो। हाँ, यहाँ बदलने से यहाँ बदल जाएगा, यहाँ क्यों बदलेगा, इसका क्या संबंध है, ये तो इधर है। उस घर में चेंजेस, मतलब खिड़की में दो लोग बैठे थे, उन्होंने लिया फाइव और सिक्स, अंदर गए, फाइव सिक्स को फेंक के टू थ्री ले लिया उन्होंने, तो इससे इसको क्या फर्क पड़ेगा, इस घर में बैठे इंसान के आ, को थोड़ी टू थ्री मिल जाएगा, जो जहाँ होगा वहीं चलेगा। तो इसलिए आपको यही समझना है कि ये अलग है, ये अलग है। ये चीज समझ गए आप? मुझे रेफरेंस वेरिएबल बताना है, इसलिए मैं इतना आ, ये समझाने की कोशिश कर रहा हूँ, क्योंकि वो नहीं समझता ना बच्चों को, इसकी वजह से। अब देखो कुछ और चेंजेस, अब आप बताओ मैं कर क्या रहा हूं। अगर मैंने लिख दिया address of A comma address of B को पास कर दिया जाए, एड्रेस देखो ध्यान से, अभी कल पॉइंटर पढ़ाया था, याद आया? मैं अब क्या पास कर रहा हूं, फाइव एंड सिक्स नहीं पास कर रहा हूं। रैम ने इसको अगर एड्रेस दिया होगा वन थाउजेंड, इसको वन थाउजेंड फोर, तो मैं वो एड्रेस इनको दे रहा हूं, फिर तो ये पॉइंटर कहलाएंगे, क्योंकि ये दूसरों का एड्रेस रखते हैं, तो इनको बनाने से पहले स्टार लगाना पड़ता है। कल मैंने बताया भी था, जो मेमोरी दूसरों का एड्रेस रखती है उसे पॉइंटर कहा जाता है। और एड्रेस ऑफ ए कौन रिसीव कर रहा है, ये वाला ए, तो ये पॉइंटर है। क्या रख रहा है ये, क्या रखे, इसके अंदर क्या आएगा, वन थाउजेंड, फिर तो ये पॉइंट करेगा किसको, और इसमें क्या जा रहा है, वन थाउजेंड फोर, फिर ये किसको पॉइंट करेगा, बी को। आपने इस बार एड्रेस भेजा। अब आप बताओ मुझे, ए प्लस बी करूंगा तो क्या प्रिंट होगा, टू थाउजेंड फोर सही जवाब है। आप बोलोगे कैसे, two thousand four, one thousand plus one thousand four, two thousand four. हाँ, लेकिन हमें ये नहीं करना है। बैठो लास्ट में बैठ जाओ, देखो है जगह। तुम लोग बहुत जल्दी आए क्यों आज?
समझा होगा आप लोगों को पीछे। अभी देखो यहाँ पे मैंने लिख दिया है, ये चीज भी वैसे की वैसी लिख दी है। मुझे ये बोलना है आप लोगों से कि कहाँ गया स्टार ए स्टार बी भी मैंने लिखा हुआ है, ये सब ठीक है। उसके बाद क्या करते हैं, मैं ए प्लस बी किया, आप लोगों ने बोला 2004 आएगा। अब बताओ क्या आएगा, देखता हूँ कौन सही जवाब देता है। क्या आएगा? कल बताया था शायद अपने लास्ट लेक्चर में, सिक्स्थ लेक्चर जो हुआ था अपना। ए कितना है पहले तो देखो इधर 1000, स्टार का मतलब है उस 1000 पे क्या रखा है, 5, 5 प्लस स्टार बी, बी कितना है 1004, स्टार का मतलब है उस 1004 पे क्या है 6, 5 प्लस 6 11 आएगा ना। आपने ना डायरेक्ट इसको एक्सेस कर लिया, फिर तो आप बहुत कुछ कर सकते हो। कैसे, ये देखो, आप चाहो तो star A is equal to two लिख दो, star B is equal to three लिख दो। इससे क्या होगा, किसमें चेंजेस होंगे, इसमें ना, गलत जवाब इसमें होंगे। इधर क्या आ जाएगा, फाइव सिक्स था, आपने बदल दिया डायरेक्ट, क्योंकि ये लोग कौन है, पॉइंटर है, इनके पास हक है कि वो ए और बी में चेंजेस कर सके, जो नीचे ब्लॉक्स हैं मेन के अंदर वाले, कर दिया। तो ये पॉइंटर को ये बेनिफिट होता है कि चेंजेस वो इसमें डायरेक्टली कर सकता है। और एडिशन तो आप करवा के प्रिंट करा ही रहे थे, इसको ही बोलते हैं Call by Reference, और अलग कुछ नहीं है। जब आप एड्रेसेस पास करते हो फंक्शन को कॉल करते समय, तो कॉल बाय या पास बाय रेफरेंस बोला जाएगा इसे। पास बाय रेफरेंस मतलब रेफरेंस मतलब एड्रेस, या फिर Call by Reference बोलो, दोनों का मतलब एक ही है, बस यही है वो। बड़े बड़े एग्जाम्पल्स होने की वजह से आपको नहीं समझ में आता, लेकिन यही कंसेप्ट है वो, बस हो गया। इसको एक प्रोग्राम के थ्रू अब हम समझने की कोशिश करेंगे, आपको पूरी आइडिया आ जाएगी। और मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, कौन सा पढ़ रहे हैं हम, बैच थ्री हमारी सी लैंग्वेज, और इसका नाम रख देता हूँ फंक्शंस, फंक्शंस या फिर फन टू, और Call by Reference भी लिख देता हूँ। स्पेस मत देना फाइल नेम लिखते समय, डॉट सी एक्सटेंशन देना मत भूलना। वॉइड मेन से प्रोग्राम शुरू होता है वो लिखो। सिंपल मैं खाली एक दो लाइन में लिख दूंगा, कोड हमारा पूरा हो जाएगा, बड़ा प्रोग्राम बनाने भी नहीं वाला। यहाँ लिख देता हूँ वॉइड, यहाँ पे एक वेरिएबल बनाता हूँ मैं, रुक जाओ, printf enter two numbers, ये मैसेज पढ़ के यूजर दो नंबर एंटर करने की कोशिश करेगा, तो स्कैनएफ लिखना बहुत जरूरी ताकि वो कोशिश करवा पाए। तो percent D, percent D user जो भी एंटर करेगा, एक को एक्स में रख दो, एक को वाई में रख दो। हाँ तो एक्स वाई नाम की मेमोरी पहले बना लो, बना लिया एक्स एंड वाई को, और इस फंक्शन का नाम मैं चाहिए तो ऐड रखता हूँ, ज्यादा सही रहेगा, ऐड। अब मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे ऐड हो गया ना, ऐड फंक्शन को कॉल करता हूँ और आर्ग्यूमेंट्स में पास करता हूँ address of x and address of y. फिर तो ये एड्रेस जा रहा है, रिसीव करने वाला पॉइंटर होना चाहिए, तो एक बना लेता हूँ int star p int star q. हम्म, ये लोग एड्रेस, अ, रखते हैं इसलिए इन्हें पॉइंटर कहा जाएगा। हो गया। बाद में मैं लिख देता हूँ star p plus star q. अब एक और काम करने जा रहा हूँ, यहाँ पे एक मेमोरी और बनाता हूँ जेड। जेड के अंदर कुछ रखूंगा नहीं, लेकिन उसका एड्रेस पास कर दूंगा, चलता है। जेड के अंदर आप कुछ रख नहीं रहे हो, डायरेक्ट एड्रेस भेज रहे हो, हाँ ठीक है। तो यहाँ किसी ने रिसीव कर लिया, आर ने मान लेते हैं, कौन है वो, आर, स्टार आर। इसके बाद मैं यहाँ लिख देता हूं r equal to star p plus star q. ये हो गया यहाँ तक। यहाँ तक आप समझ रहे हो क्या हो रहा है। इसके बाद स्टार पी लिखा प्लस स्टार क्यू लिखा, ये दोनों चीजें यहाँ पे हो चुकी हैं, आप लोग खुद देख सकते हो। और लेकिन मुझे यहाँ ना स्टार are लिखना चाहिए था, बस मुझे आप लोगों से जानना है, मैंने यहाँ पे जेड में कुछ नहीं रखा है ना, प्रिंट कराता हूँ जेड को, देखते हैं।
क्या लगता है ये क्या हो रहा है? अगर आपको मैं इसे समझाऊं तो देखो, पूरा समझाता हूं अच्छे से, ध्यान देना। आपने पहले इस मेन के अंदर कितनी मेमोरीज बनाई है यहां लिखेंगे उसको, और इसकी वाली यहां लिखेंगे। कौन कौन बनाया आपने? एक्स वाई जेड। मान लेते हैं रैम ने इसको एड्रेस दिया हंड्रेड, इसको हंड्रेड एंड फोर, इसको हंड्रेड एंड एट, मान लेते हैं। एंटर टू नंबर्स मैसेज दिखा यूजर ने, अरे मैंने ये क्या किया, नहीं मैंने गलत कर दिया, मेरा ध्यान नहीं था, मुझे यहाँ नहीं लिखना चाहिए था। फंक्शन कॉल करते समय मुझे एक बात बताओ, आपने कीबोर्ड से दो नंबर एंटर किए, मान लेते हैं थ्री एंड सेवन, तो थ्री किसमें गया होगा? एक्स में। सेवन किसमें गया होगा? वाई में। जेड में कुछ नहीं रखे क्या? नहीं। हाँ, अब आपने एड्रेस किसको दे दिया? एक्स वाई जेड का। अब ऐड फंक्शन कॉल हुआ, आ गए ऊपर। कौन कौन बना यहाँ पे? पी क्यू आर। पी में क्या आया है? एड्रेस ऑफ एक्स कितना है? Address of x hundred, okay. और एड्रेस ऑफ वाई गया क्यू में। एड्रेस ऑफ वाई कितना है? वन जीरो फोर, ठीक है। एड्रेस ऑफ जेड कितना है? वन जीरो एट, वो किसमें गया? आर में। इंटरनली जो हो रहा है वो तो मुझे दिखाना ही पड़ेगा। अब इसके अंदर का कोड चलेगा। स्टार पी, पी कितना है? सौ। स्टार का मतलब है उस हंड्रेड पे क्या है? Three plus star Q, Q कितना है? क्यू है one zero four, one zero four पे क्या रखा है? सेवन, ये तो टेन आ गया। किसमें रख रहे हो? स्टार आर, आर कितना है? वन जीरो एट, और वन जीरो एट पे मतलब यहाँ पे, ओके इधर टेन आएगा। हाँ तो जब प्रिंट करोगे तो जेड को टेन ही प्रिंट होगा ना, यही किया मैंने। देखा एडिशन कहाँ करवाई और रखवाया कहाँ, इसको बोलते हैं Call by Reference. यही है वो एग्जाम्पल। तो आपको ट्राई करना चाहिए, बिना देखे तुरंत करो। चलो देखूं मैं आपको जमता है क्या, तुरंत करो, ट्राई करो, नहीं जमेगा तो देखना ही है। ऑनलाइन वाले भी ट्राई करो।
देखो जम रहा है। ऐड नाम का फंक्शन बनाओ ऊपर, void add, curly bracket start करो और उस ऐड के ब्रैकेट्स के अंदर int star p comma int star q वगैरह, इंट स्टार आर मैंने लिखा था, वो भी लिखो। देख लो एक बार कि आप क्या मिस कर रहे थे। बहुत छोटा सा प्रोग्राम है। हाँ बोलो, कौन सा ब्रैकेट? ब्रैकेट लगाना तो जरूरी ही है। क्या होता है, प्लस स्टार उसमें थोड़ा सा अलग हो जाता है। स्टार को हम एज अ मल्टीप्लिकेशन के लिए भी यूज करते हैं, तो वहां प्रॉब्लम ना आ जाए इसके लिए ब्रैकेट लगाना ज्यादा सही होगा, क्योंकि स्टार को हम मल्टीप्लिकेशन के लिए भी यूज करते हैं। Call by Reference का एग्जाम्पल है, जब आप एड्रेस नहीं पास करोगे तो कॉल बाय वैल्यू बोला जाएगा, बस यही तो फर्क है call by value and call by reference में।
कोई आपके डाउट्स हैं तो वही पूछो अभी मुझे आगे। किसी का कोई डाउट है तो पूछ सकता है वो अपना डाउट। चेक कर लूं मैं, ऑनलाइन वाले भी पूछते हैं कभी कभी डाउट, तो मेरी उनसे बात नहीं हो पाती। कोशिश करते हैं बहुत लोग ऑनलाइन भी, बहुत अच्छी बात है। है कोई डाउट है आप लोगों का? जैसे मैंने अभी तक आप लोगों को पढ़ाया है एडिशन का प्रोग्राम, प्रिंटएफ, स्कैनएफ, उसके बाद फंक्शंस भी पढ़ा दिया मैंने आप लोगों को। उसके बाद एरिया ऑफ सर्कल जिसमें रेडियस वाला प्रोग्राम पढ़ाया, रेक्टेंगल आपको पता है लेंथ इनटू ब्रेड्थ वाला, टेम्परेचर का प्रोग्राम बताया मैंने आप लोगों को। फिर फंक्शंस पढ़ाते समय मैंने रिटर्न कीवर्ड के बारे में बताया, वॉइड क्यों लिखा है इसके बारे में भी बताया, क्यों लिखा है वॉइड? जब ये फंक्शन कुछ रिटर्न ना करे, ये करली ब्रैकेट है, कहीं आपने रिटर्न कीवर्ड लिखा है क्या? नहीं। जब कुछ ना रिटर्न हो तो वॉइड लिखना चाहिए, किसी भी टाइप का ना होना मतलब वॉइड होता है। अगर आप रिटर्न करते किसी इंट टाइप का डेटा तो जरूर यहां लिखते इंट, फ्लोट का करते, ये भी पढ़ाया है मैंने। और जैसे if else पढ़ा लूंगा, फॉर लूप पढ़ा लूंगा, और उसके बाद वाइल लूप हो जाए तो फिर मैं आप लोगों से क्वेश्चंस भी पूछूंगा बाद में कैमरे के सामने कि फॉर लूप क्या होता है, if else क्या है, बेसिक सवाल जो होते हैं, प्रिंट एफ स्कैन एफ में क्या डिफरेंस है, गेट सी एच को क्यों यूज करते हैं। इससे आपका भी कॉन्फिडेंस बढ़ता है, भले आप उसका जवाब दे पा रहे हो, कैसे भी दे पा रहे हो, तो वो ज़्यादा ज़रूरी होता है। तो वो मैं वीडियोस भी अपलोड करता ही हूँ इंस्टाग्राम के अपने अकाउंट पे, तो आप लोगों का भी होगा जितने भी लोग आप लोग बैठे हो, और आसान होगा और आप इससे आपको आगे जॉब के लिए भी आसानी होगी कि आपको एक आदत सी हो जाएगी। जब मैं कैमरे के सामने बोल सकता हूँ तो किसी के सामने बोलने में कौन सा डर है, ऐसा हो जाता है। तो वो एक कॉन्फिडेंस आपके बड़े काम आता है, बस इसीलिए हम ऐसा करते हैं, नहीं तो बहुत नॉलेज नहीं मिल जाता उससे बच्चों को इंस्टाग्राम पे। और इंस्टाग्राम पे क्या कितनी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी, एक यूट्यूब पे वीडियो देखेंगे तो ज़्यादा नॉलेज मिलेगा उसके मुकाबले, लेकिन बच्चे टाइम पास करते करते उसको भी देख लेते हैं तो उनको अच्छा लगता है कि चलो इसी बहाने ये भी हो गया, तीस सेकेंड में पढ़ लिया मैंने, ऐसा हो जाता है। तो चार वीडियो देख ली, आज मैंने बहुत पढ़ाई की, ऐसा भी सोचते हैं वो, तो इसकी वजह से वहां पे वो डाला हुआ है।
क्राउड दो तरह का होता है, एक बहुत पढ़ाई करने वाला और एक कम पढ़ाई करने वाला। कम पढ़ाई करने वाला क्राउड इंस्टाग्राम चलाता है और ज़्यादा पढ़ाई करने वाला यूट्यूब के बड़े-बड़े वीडियोस देखता है, अठारह घंटे बारह घंटे के और एकदम लॉन्ग वीडियोस। तो आप देखोगे ना फर्क दिखता है। मुझे पचहत्तर हजार लोग सब्सक्राइब करते हैं, लेकिन इंस्टाग्राम पे लगभग पाँच लाख के आसपास है। आप फर्क समझ जाओ यूट्यूब और इंस्टाग्राम का। तो पढ़ने वाले जितने हैं वो लोग यहाँ आ चुके हैं यूट्यूब पे और वो सीख रहे हैं और कंटिन्यूअस देख रहे हैं, और वहाँ पे तो है नहीं ऐसा कुछ, तो ये फर्क पड़ जाता है। वहाँ कम ज़्यादा मतलब एक्टिव यूजर्स भी अब बढ़ चुके हैं, देखा जाए तो इंस्टाग्राम चलाने वाले ज़्यादा हो चुके हैं। शॉर्ट्स को कम चलाते हैं लोग, उसका कंटेंट इंफॉर्मेटिव थोड़ा अलग होता है यूट्यूब के शॉर्ट्स का, इंस्टाग्राम पे अलग होता है, जहाँ डांस कोई करता है, कोई कुछ गलत शब्द यूज करता है, वो सब देखने में आप लोगों को अच्छा भी लगता है, और कोई किसी को कुछ कर दे तो वो भी आप लोग बड़ा देखते हो। तो ऐसे टाइप के जहाँ बेइज्जती किसी की हो रही है, तो ये सब चीज़ें आप बहुत देखते हो और वो इंस्टाग्राम पे ही मिलता है, यूट्यूब पे नहीं मिलता। फिर वहाँ पे शॉर्ट्स होते हैं, जैसे उसमें फिर आ, किसी चीज़ को समझाया जाता है ज़्यादातर, आप देखोगे तो वहाँ पे भी होता है लेकिन कम होता है। तो क्राउड अलग-अलग है, क्राउड के हिसाब से कंटेंट है। अब यहाँ तक ये हो गया, अब और आगे चलते हैं। मैं सिर्फ एक इंट्रोडक्शन दे देता हूँ if else का, जिसे हमें अपने अगले लेक्चर में ही देखना है। If else, देखो अब हमें जो आगे का चैप्टर पढ़ना है उसका नाम है कंडीशनल स्टेटमेंट्स। कंडीशनल स्टेटमेंट्स, इसकी कैटेगरी में आता है if statement, इसकी ही कैटेगरी में आता है if else statement, इसकी ही कैटेगरी में आता है if else if statement. ऐसे अभी एक का यूट्यूब पे सवाल है कि आप क्यों इंस्टाग्राम चलाते हो, तो ऐसे भी सवाल पूछ सकता है कोई भी।
मैं तो वीडियो डालता हूँ, हाँ मैं भी तो देखता हूँ, मुझे नहीं पढ़ना है, मेरी पढ़ाई हो गई, मेरी एग्जाम हो गई, क्या मैं जिंदगी भर पढ़ते ही रहूं क्या? मतलब आप खुद सोचते हो कि कब ये एग्जाम खत्म होगी और हमारा टेंशन खत्म होगा। मैं खुद सोचता था इस बार ये दे दूं और एक बार हो जाए फिर टेंशन खत्म, फिर अगला, फिर एडमिशन लिया, मास्टर डिग्री की, अब ये एग्जाम खाली खत्म हो जाए दिमाग का टेंशन खत्म हो जाएगा। वो भी एग्जाम दी, खत्म हो गया। फिर कॉलेज में जब पढ़ाने गया तो मुझे ना क्लास को इम्प्रूव करना था, मेरी जो ग्रेड थी उसको फर्स्ट क्लास में ले जाना था, थोड़े कम मार्क्स थे, इंटरनल में कम मिले थे, रेगुलर जाता नहीं था कॉलेज। तो मैंने ना पांच सब्जेक्ट सेलेक्ट की। क्या होता है उसमें भी सब्जेक्ट सेलेक्ट करने पड़ते हैं, वन थर्ड सब्जेक्ट। अगर आपके ग्रेजुएशन में टोटल थर्टी सब्जेक्ट थे तो उसमें से दस सब्जेक्ट की एग्जाम आप फिर से दे सकते हो चाहो तो। तो हमारे वो मास्टर डिग्री में फिफ्टीन सब्जेक्ट थे टोटल, तीन सेमेस्टर में, एक तो इंटर्नशिप होता है, पांच पांच पांच, तो उसमें से मैंने पांच सब्जेक्ट सेलेक्ट किए थे जो मुझे फिर से देने थे अपने मार्क्स को और बढ़ाने के लिए फिर से। उसे क्लास इंप्रूवमेंट कहा जाता है। मार्क्स बढ़ गए कुछ नहीं होता, क्लास बढ़नी चाहिए, 55 से 60 होनी चाहिए, 60 से 70 होनी चाहिए। अगर किसी को 63, 64 है और उसे डिस्टिंक्शन चाहिए तो उसे 70 लाने पड़ेंगे। 67% का कुछ फायदा नहीं, फिर वो वही रहेगा पुराना वाला। तो मैंने क्लास इंप्रूवमेंट की एग्जाम दी थी, पांच सब्जेक्ट फिर से दिए थे, मतलब फिर से वो सोचा अरे यार फिर यही टेंशन आया, फिर एग्जाम आई, एक दिन में दो पेपर था। पहली बार ऐसा हुआ कि एक दिन में दो पेपर मुझे देना पड़ा, एक सुबह भी और एक शाम, मतलब दोपहर के बाद भी, तीन तीन घंटे का, उतना आदत ही नहीं था लिखने का। कॉलेज में पढ़ा भी रहा था, छुट्टी लेके फिर एग्जाम देने गया था। एडवांस नेटवर्किंग का पेपर सुबह, मोबाइल कंप्यूटिंग का फिर शाम को, तुरंत दो पेपर थे। तो वो पेपर लिखते लिखते थक गया था, हाँ, लेकिन इम्प्रूव हुई मेरी क्लास। मैंने दी वो एग्जाम और एकदम आराम से ज्यादा, लेकिन ये था कि पढ़ाई जब ज्यादा आदमी करते करते सोचता है कब ये सब खत्म होगा हमारे जिंदगी से, एग्जाम वाला झंझट, पढ़ाई वाला झंझट। मैं भी यही सोचता था, लेकिन पढ़ाना पसंद था, मुझे नहीं पता था अब मुझे बहुत पढ़ना पड़ेगा, ये मुझे भी नहीं पता था। फिर ये हो गया अरे अब तो ये आदत ही बनानी पड़ेगी, पढ़ाई ही आदत बनानी पड़ेगी। लेकिन मैं पढ़ता नहीं हूँ ज्यादा, ये सब चीजें तो पहले से आती है, इसलिए मन नहीं करता पढ़ने का। तो फिर मैं देखता हूँ, इंस्टाग्राम चलाता हूँ, यूट्यूब चलाता हूँ। हाँ, लेकिन मेरे कंटेंट अलग होते हैं, मुझे सजेशन अलग आते हैं। अगर आप कंटेंट जिस टाइप का देखते हो उस टाइप का आपको सजेस्ट किया जाता है, एआई अभी तो है, तो आप जैसा देखोगे वैसा दिखेगा। ती, आपका मोबाइल लेके मैंने तीन चार बार स्क्रॉल किया, मैं समझ जाऊंगा आप क्या देखते हो, वो उसमें पता चल जाता है, वो क्योंकि वो उस टाइप का कंटेंट हमें देखने को मिलता है। और जिस टाइप का मैं देखता हूँ वो मेरे मोबाइल में मुझे दिखता है वैसे। तो सब अपने अपने कैटेगरी के हिसाब से, पसंद के हिसाब से देखते हैं, तो वो एक चीज है। ये जो तीन कंसेप्ट है, if else.
If else if else. अभी क्या होगा कि हम ना अपना प्रोग्राम जब बनाएँगे, हम कुछ लाइंस लिखेंगे, उसके बाद कौन सी लाइन चलानी है कौन सी नहीं, ये आप तय कर सकते हो। या तो ये लाइन चलाओ या तो ये लाइन चलाओ, दोनों में से कोई एक ही चलाओ। उस समय हमें इन लोगों की जरूरत पड़ने वाली है। जैसे कि यूजर ने एक नंबर एंटर किया 15, आपको बताना है पॉजिटिव है कि निगेटिव, तो आप बोलोगे पॉजिटिव। माइनस थ्री किया, बताना चाहिए it is negative. तो प्रोग्राम में तो पॉजिटिव भी लिखोगे निगेटिव भी लिखोगे, it is positive it is negative. Line कौन सी चलेगी ये तय होगा उस कंडीशन पे, क्या वो नंबर जीरो से बड़ा है, हाँ है तो पॉजिटिव, जीरो से छोटा है तो निगेटिव। तो हम लिखेंगे इफ, और वो नंबर यदि आपने एक्स में रखा हुआ है, मान लेते हैं फाइव, यदि एक्स बड़ा है जीरो से तो इसके करली ब्रैकेट में पॉजिटिव लिखेंगे। इफ का अपना सेपरेट करली ब्रैकेट होता है, अगर ये सही निकला तो उसके अंदर की लाइन चलती है, नहीं तो एल्स निगेटिव। ये चीज है, इसको कंडीशनल स्टेटमेंट कहा जाता है और इसमें बहुत सारा काम किया जा सकता है। दो नंबर्स में से बड़ा कौन सा है, मैक्सिमम is ये नंबर और दूसरा या फिर ये हो सकता है। तीन में से सबसे बड़ा नंबर कौन सा है। मैं तो बोलता हूँ if else का यूज ज्यादातर प्रोग्राम्स में किया जाता है, और फॉर लूप, मतलब बड़े-बड़े जितने भी प्रोग्राम्स बनेंगे बिना इनके बनते ही नहीं। फर्क है, if statement का अलग यूज है, if else अलग है। दो में से किसी एक लाइन को चलाना है तो if else, या तो ये या तो ये। और इफ मतलब सिर्फ वो लाइन आपने लिखी हुई है, इफ यदि ऐसा है तो चलाए, नहीं तो कोई बात नहीं, बाकी की लाइन तो चलने ही वाली है, नॉर्मल लाइन है। तो ये वो चीज है, तो इसको हम अपने अगले लेक्चर में ही देखने वाले हैं। बस मुझे आपको बताना था, मेन हमें आज पढ़ना था Call by Reference. अब हमारा क्लास मंडे से होगा, ध्यान रखो रेगुलर, पहले तीन दिन पाइथन और अगले तीन दिन सी प्रोग्रामिंग। तो ग्रुप पे मैसेज आ जाएगा, एप्लीकेशन सब लोग अच्छे से चेक कर लो। अब आगे के लेक्चर्स वहीं होने वाले हैं, ठीक है। कोई डाउट है, कोई सवाल है तो आप पूछ सकते हो। हाँ, ऑनलाइन वाले अगर ये चाहते हैं अभी भी कोर्स ज्वाइन करना तो छह लेक्चर्स ऑलरेडी मैंने ले लिए हैं, छह सात यूट्यूब के ऊपर ही। तो ये नंबर है, इस नंबर पे आप लोग मैसेज कर सकते हो और एडमिशन अभी भी ले सकते हो, वो पाँच छह लेक्चर्स देख के, और मंडे से ज्वाइन कर सकते हो आप लोग। तो आप लोगों को पाइथन और सी पूरा मिल जाएगा। तो ये नंबर है, किसी को ज्वाइन करना ऑनलाइन वालों को तो उनके लिए है ये। हाँ, क्या बोल रहे हो? ऑनलाइन ऑफलाइन दोनों साथ में जैसे हो रहा वैसे ही होगा। मैं ऐप के ऊपर पढ़ाने वाला हूं तो वो यहीं पे चलेगा ना ऐप ब्राउजर में, तो दोनों का कवर होगा, आपका भी और ऑनलाइन ऑफलाइन वालों का दोनों का।
नहीं नहीं, ऐप पे और यहाँ पे दोनों। आपको ऐप का एक्सेस अलग से मिलेगा ताकि आप बाद में फिर से कर पाओ रिकॉर्डेड, ये फायदा है। किसी दिन नहीं आ पाए, कहीं दूर गए हो, वहां हेडफोन लगा के देख लो, आधा घंटा जो भी टाइम होगा बस। तो ये एक अच्छी चीज है कि अपने को साथ में दोनों मिल जा रहा है, तो वो एक फायदा है आपका उसमें। चलो फिर बाय सबको।